दोस्तों सबसे पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। तो क्या आप भी कुछ इस प्रकार से तलवार फेंकने वाला शॉर्ट मैजिकल वीडियो बनाना चाहते हैं? तो वीडियो को फुल वॉच कीजिए। आज मैं Kinemaster की सहायता से इस प्रकार से Talwar Fekne wala short video editing आपको सिखाने वाला हूं। तो चलिए Kinemaster में चलते हैं और इस प्रकार से तलवार फेंकने वाला शॉर्ट वीडियो बनाना सीखते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपने Kinemaster में आना है, क्रिएट न्यू पर क्लिक करना है और नाइन इस टू सोलह का रेशियो चूज करने के बाद क्रिएट पर आपको क्लिक कर देना है। सबसे पहले यहाँ से आपको अपने वीडियो को ले लेना है। तो इस प्रकार से मैं वीडियो कुछ बड़ा कर लेता हूँ। उसके बाद वीडियो पर आपको क्लिक करना है और मिक्सचर पर जाकर इसका ऑडियो कुछ इस प्रकार से आपको म्यूट कर लेना होगा। सबसे पहले हम देखेंगे वीडियो किस प्रकार से शूट करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको वीडियो शूट कर लेना होगा। इस प्रकार से वीडियो आपको शूट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर एक ग्रीन स्क्रीन तलवार की ज़रूरत होगी, तो उसका लिंक मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो लेयर पर क्लिक करेंगे, मीडिया पर क्लिक करेंगे और ग्रीन स्क्रीन वाला तलवार वाला वीडियो यहाँ पर हम ले लेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ग्रीन स्क्रीन वाला तलवार वाला वीडियो आ चुका है। तो सबसे पहले ग्रीन स्क्रीन वाले तलवार वाले वीडियो पर आपको क्लिक करना है और कुछ इस प्रकार से जूम करके आपको अपने पूरे वीडियो पर आपको अप्लाई कर लेना होगा। तो दोस्तों पूरे वीडियो पर मैं अप्लाई कर चुका हूँ। अब आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और क्रोमा की में चले आना है। क्रोमा की में आने के बाद इसको इनेबल कर देना है। इस प्रकार से इनेबल करने के बाद इसको कुछ इस प्रकार से आपको एडजस्ट कर लेना होगा। दोस्तों ग्रीन स्क्रीन रिमूव करने के बाद ग्रीन स्क्रीन वाले वीडियो पर आपको क्लिक करना है और मिक्सचर पर जाना है और इसका वॉल्यूम कुछ इस प्रकार से आपको म्यूट कर लेना होगा। म्यूट करने के बाद यहाँ से आपको ओके करना है और आपको देख लेना है कि आपका वीडियो मैच किया या नहीं। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से मेरा वीडियो मैच कर चुका है एक्टिंग के अनुसार से। तो इस तो दोस्तों आपको अपने एक्टिंग के अनुसार से इसको मैच करवा लेना है। अगर मैच नहीं होना हो रहा है तो वीडियो पर क्लिक करके इसका स्पीड घटा बढ़ा के आप इसको मैच कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ एक्टिंग के अनुसार से वीडियो मैच कर रहा है, तो इस प्रकार से आपको मैच कर लेना होगा। अब आपको अपने वीडियो के लास्ट में आना है और एक्स्ट्रा पार्ट जो भी है यहाँ से कैंची पर जाकर आपको राइट में यहाँ से आपको ट्रिम करके हटा देना होगा। अब आप जहाँ से आप तलवार पर कुछ इस प्रकार से धक्का दे रहे हैं वहाँ पर आपको आना है और ऊपर वाले वीडियो को सिलेक्ट करना है, कैंची पर जाना है और यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद लेयर पर आपको क्लिक करना है और इफेक्ट में चले जाना है और बेसिक इफेक्ट पर क्लिक करके पहला जो इफेक्ट है वो यहाँ पर आपको लगा लेना होगा। कुछ इस प्रकार से लगाने के बाद इसको आपको फुल स्क्रीन में कर देना होगा और यहाँ पर इन एनिमेशन में जाकर आपको यहाँ से फेड कर देना है। फेड करने के बाद आपको थ्री डॉट पर जाना है और इसको सेंड टू बैक कर देना है। तो दोस्तों जब आप वीडियो प्ले कीजिएगा तो आपको कुछ इस प्रकार से इफेक्ट देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। इस ब्लर वाले इफेक्ट को अपने वीडियो के बराबर आपको कर लेना है। कुछ इस प्रकार से करने के बाद इसमें अगर साउंड ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से साउंड ऐड कर सकते हैं या इसमें वॉइस रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। और उसके बाद आपको इस एरो वाले चिन्ह पर क्लिक करना है और फुल एच डी में आपको यहाँ से आपको वीडियो को सेव कर लेना होगा।